एक अत्यंत गंभीर, चिंताजनक और महत्वपूर्ण मुद्दे पर आपके सामने आए हैं। कितनी भी ध्यान बटाने की कोशिश करी जाए, राष्ट्रीय सुरक्षा से ज्यादा, हमारी भूभागीय अखंडता से ज्यादा जरूरी दूसरा कोई भी मुद्दा नहीं हो सकता है। तीन दिसंबर को आज हम लोग ये प्रेस वार्ता कर रहे हैं। आप सबको याद होगा 15 नवंबर 2022, आज से ठीक 18 दिन पहले इंडोनेशिया की राजधानी बाली में मुस्कुराते हुए, हाथ मिलाते हुए, गलबैयां करते हुए, बड़ी आत्मीयता से लाल आंख, सॉरी, लाल शर्ट पहनकर प्रधानमंत्री मोदी शी जिनपिंग से, चीन के राष्ट्रपति से मिल रहे थे। 18 दिन के बाद अत्यंत व्यथित, अत्यंत विचलित करने वाली खबरें आ रही हैं और उनके मुताबिक उत्तरी डेपसांग में, उस इलाके में जहां पर चीन ने घुसपैठ करी हुई है और उसकी घुसपैठ बरकरार है, चीन ने वहां पर 200 स्थायी शेल्टर बना लिए हैं। ये 200 स्थायी शेल्टर LAC से 15 से 18 किलोमीटर के अंदर हमारी जमीन में गाड़े गए हैं, हमारी जमीन में खड़े किए गए हैं और ऐसा लगता है कि अपने अतिक्रमण और घुसपैठ के बाद चीन यहां पर स्थायी रूप से रहने की फिराक में है। हम सबका मानना है कि यह हमारी भूभागीय अखंडता, हमारी राष्ट्रीय सुरक्षा, हमारे बॉर्डर्स की सुरक्षा के लिए बहुत बड़ा खतरा है। आपको ज्ञात होगा कि ये शेल्टर जो है सैनिकों को हाड़ कांपते हुए जाड़े से बचने के लिए लगाए जाते हैं। ऐसे शेल्टर भारतीय सेना सियाचिन के ग्लेशियर में लगाती है और वही काम चीन ने यहां पर किया है। इनसे तापमान नियंत्रित किया जा सकता है, स्थायी रूप से सैनिक उस जगह पर रह सकते हैं। लेकिन इन तमाम विचलित करने वाली खबरों के बीच में सुई पटक सन्नाटा है मोदी सरकार की तरफ से। एक शब्द नहीं बोला जा रहा है, एक वक्तव्य नहीं आया है मोदी जी का, एक वक्तव्य नहीं आया है सरकार का, ना विदेश मंत्रालय का। इस मुद्दे पर मानो सांप सूंघ गया हो पूरी की पूरी सरकार को। और याद रखिएगा, कुछ चरण चुंबक आपका ध्यान भटकाने की कोशिश जरूर करेंगे, लेकिन डेपसांग और डेमचौक दोनों में चीनी घुसपैठ हुआ हुआ है, अतिक्रमण किया हुआ है। उनकी मौजूदगी के कारण भारतीय सेना आज पेट्रोलिंग पॉइंट 10, पेट्रोलिंग पॉइंट 11, पेट्रोलिंग पॉइंट 12, 13 और 14 तक गश्त नहीं कर पा रही है। और खबरों के ही मुताबिक, जिसकी पुष्टि तमाम सैन्य अधिकारियों ने करी है, खबरों के ही मुताबिक हम उन पेट्रोलिंग पॉइंट्स तक ना गश्त कर पा रहे हैं और जो नया बफर जोन है वो हमने अपने ही पेट्रोलिंग पॉइंट तक बनाने का भी दुष्कर्म किया है।